नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों आज हम यहां पर 25 और 26 अगस्त के जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है झारखंड के, वो हम यहां पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी तो नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो आप कृपया चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और, और आप डेली यहाँ पर सुबह छः बजे मॉर्निंग में जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो देखा करिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर आज जो JSSC, jpsc या झारखंड के विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा हैं उसमें बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर हेल्पफुल होने वाला है। तो आप यहाँ पर डेली सुबह छः बजे जो है सबसे पहले बिस्तर छोड़ने से पहले आपको क्या काम करना है, वो करंट अफेयर्स की वीडियो जो है वो देखनी है, आपको हैबिट बना लेनी है। तो चलिए आज का हम यहाँ पर महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आ, देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड सरकार आदिवासी पुजारियों को कितने रुपए मानदेय देने की घोषणा की है? तो आपको यहाँ पर जो है वो झारखंड सरकार ने आदिवासी पुजारियों को मा, मासिक मानदेय देने की घोषणा की है। वो कितने रुपए यहाँ पर मासिक मानदेय दिया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर एक हज़ार रुपया जो है वो यहाँ पर मानसिक जो है वो मानदेय देने की घोषणा की गई है झारखंड सरकार द्वारा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो है वो बी बिल्कुल सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर झारखंड में कितने सीएनजी फिलिंग स्टेशन जो है वो खोले जाएंगे? तो हाल ही में जो है हमारे केंद्रीय पेट्रोलियम और ईंधन मंत्री जो धर्मेंद्र प्रधान हैं वो यहाँ पर सीएनजी और जो यहाँ पर पीएनजी जो है वो यहाँ दोनों के उद्घाटन यहाँ पर करके गए हुए हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पर सीएनजी फिलिंग स्टेशन जो है वो यहाँ पर खोलने की घोषणा की गई है। तो यहाँ पर कितने स्टेशन जो है वो सीएनजी फिलिंग स्टेशन जो है वो खोले जाएंगे? तो इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा। 250 सीएनजी स्टेशन जो है वो यहाँ पर झारखंड में, झारखंड के तेरह जिलों में जो है वो खोले जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर जैसा कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने घोषणा की है कि तेरह जिलों में 250 सीएनजी स्टेशन जो है वो खोले जाएंगे। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर जो है वो डी सही आंसर है। 250 सीएनजी स्टेशन झारखंड में खोले जाएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिक डॉक्टर अरुण सिन्हा का निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? ठीक है, तो होम्योपैथी से जुड़े हुए थे, मौसम या पर्यावरण जलवायु से जुड़े हुए थे, कृषि विभाग से जुड़े हुए थे या जीव विज्ञान से जुड़े हुए थे?
तो इसका सही आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा। हाल ही में जो वैज्ञानिक जो यहाँ पर डॉक्टर अरुण सिन्हा थे वो उनका निधन हो गया है, वो कृषि विभाग से यहाँ पर जुड़े हुए थे। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर अरुण कुमार सिन्हा का निधन हो गया है। वे बिरसा एग्रीकल्चर यहाँ पर नीचे होगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी में जो है वो यहाँ पर कृषि अभियंत्रण विभाग के अध्यक्ष थे। वे रांची के रहने वाले थे। तो आपको याद रखना है कि उनका नाम क्या है, डॉक्टर अरुण सिन्हा। ठीक है, और डॉक्टर अरुण सिन्हा, वैज्ञानिक डॉक्टर अरुण सिन्हा का निधन हो गया है, तो वे कृषि यहाँ पर क्षेत्र से जुड़े हुए थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चौथा number question, Miss Teen India के फाइनल में झारखंड के हजारीबाग से किसने अपनी जगह बनाई है? ठीक है, मिस टीन इंडिया जो है वो यहाँ पर आपका फाइनल में जो है वो पहुँच गई हैं, हजारीबाग की हैं। उस, उस उनका नाम क्या है आपको बताना है। ठीक है, तो उस उनका नाम जो है वो यहाँ पर देख लीजिए, अंशिखा रानी है। ठीक है, क्या नाम है, अंशिखा रानी। तो वो जो है वो मिस टीन इंडिया के फाइनल में प्रवेश कर चुकी हैं और वो हजारीबाग से यहाँ पर रहने वाली हैं, हजारीबाग की झारखंड राज्य की हजारीबाग ज़िले की रहने वाली हैं। ठीक है, तो उसका उनका नाम जो है वो क्या है, वो अंशिखा रानी है यहाँ पर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर अभय सागर मिंज गंगटोक में होने वाले सम्मेलन में विशेषज्ञ के रूप में भाग लेंगे। वह झारखंड के किस विश्वविद्यालय से हैं? ठीक है, वो किस विद्यालय में वहाँ पर वो प्रोफेसर हैं? तो आपका यहाँ पर जो आंसर होगा, ठीक है, तो आप डॉक्टर अभय सागर मिंज जो है वो गंगटोक में होने वाले सम्मेलन जो है वो वहाँ पर विशेषज्ञ के रूप में लेंगे और उन आ, वो जो किस विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं वो है यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय से जो है वो जुड़े हुए हैं। वहाँ पर सहायक प्राध्यापक के रूप में यहाँ पर जो है वो कार्य करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, तो डॉक्टर अभय कुमार मिंज जो है वो गंगटोक में होने वाले सम्मेलन में विशेषज्ञ के रूप में भाग लेंगे। ठीक है, तो आपका ऑप्शन जो है यहाँ पर बाकी था कोल्हान विद्यालय, रांची विश्वविद्यालय, विनोबा भावे विश्वविद्यालय। तो आपका आंसर जो होगा वो क्या होगा, option number A doctor Shyama Prasad Mukherjee विश्वविद्यालय से वो जुड़े हुए थे। ठीक है, जुड़े हुए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन है हमारा, झारखंड में किन दो नदियों को आपस में जोड़कर देवघर गंगा जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? ठीक है, तो स्वर्ण रेखा बराकर नदी को, गंगा नदी या फिर डढ़वा नदी दोनों को, स्व गंगा स्वर्ण रेखा नदी को, गंगा कैनाल नदी को।
तो इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर इसका। गंगा डढ़वा नदी को जो है वो यहाँ पर झारखंड की दो दो नदियों को जोड़कर देवघर में गंगा जल पहुँचाने का लक्ष्य रखा गया है। तो जैसा कि यहाँ पर हम लोग जो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। गंगा से देवघर यहाँ डढ़वा नदी को जोड़ने की योजना झारखंड सरकार ने नदी जोड़ो अभियान के तहत जो है प्रस्ताव केंद्र को भेजा गया है। तो इन दो नदियों को जो है वो यहाँ पर जोड़ा जाएगा और देवघर तक जो है वो गंगा जल यहाँ पर गंगा नदी का जो जल है वो यहाँ पर देवघर तक जो है पहुँचाया जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सातवें नंबर क्वेश्चन में झारखंड में सातवीं आर्थिक गणना कब से शुरू की गई है? बाईस अगस्त, तेईस अगस्त, चौबीस अगस्त या फिर पच्चीस अगस्त। तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। झारखंड में सातवीं आर्थिक गणना की शुरू जो है वो यहाँ पर तेईस अगस्त को शुरुआत की गई है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में हम लोग देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर है, तेईस अगस्त से शुरू की गई है। और यहाँ पर देख लीजिए, योजना से जो यहाँ पर योजना से वित्त विभाग द्वारा झारखंड में सातवीं आर्थिक गणना जो है वो शुरू की गई है, ठीक है। उसके बाद चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर जूनियर राज्य विश्व प्रतियोगिता जो है कब से शुरू की जाएगी, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा, इकतीस अगस्त से जो है वो यहाँ पर शुरू की जाएगी। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में करके यह वुशु जो प्रतियोगिता है वह किस खेल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि वुशु प्रतियोगिता जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जूनियर राज्य वुशु प्रतियोगिता प्रतियोगिता जो है वो इकतीस अगस्त से शुरू होने वाली है राज्य में, ठीक है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वुशु प्रतियोगिता जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसे मिसेज ब्यूटी आइकन इंडिया में फाइनल में विनर घोषित किया गया है? हरप्रीत मेहरा को, पूजा सिंह, दिया मूलचंदानी एवं बी दोनों को। तो इसका आंसर जो होगा वो हरप्रीत मेहरा को जो है वो यहाँ पर मिसेज ब्यूटी आइकन इंडिया में फाइनल में विनर घोषित किया गया है। तो ये झारखंड की है और यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग डिस्क्रिप्शन में, झारखंड की जमशेदपुर रहने वाली मॉडल हरप्रीत मेहरा ने राष्ट्रीय स्तरीय Miss and Mrs beauty icon India का जो है फाइनल में जीत हासिल की है, ठीक है। तो इसका इनका नाम क्या है? हरप्रीत मेहरा नाम है इनका, ठीक है। तो मिसेज ब्यूटी आइकॉन इंडिया में इन्होंने जीत हासिल किया, पर विनर रही हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो चलिए आज का ये था कर महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, जहाँ भी आपके दोस्त हैं उनको फॉरवर्ड कर दीजिए, ताकि जो है वो अधिक से अधिक लोग यहाँ पर आकर पढ़ सकें।